अबी तक आपने मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब नहीं किया तो तुरूंती सब्स्ट्राइब कीजे और साथ में और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दिजे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुचे दोस्तों फाइनली डेटसन ने अपनी मोस्ट पॉपलर एंट्री लेबल हैजबेक रेडिको को बिलकुल नए अफ्तार में लौंच कर दिया है जहां तक इसकी प्राइसिंग की बात करें तो दोस्तों 2.83 लाग टू 4.77 लाग एक्शो रूम प्राइस दिल ली रखी गई है और कम्पनी ने फेसलिफ्ट डेटसन रेडिको को पूरे 4 वेरेंट में लौंच किया है दोस्तों D, A, T and T option जहां D इसका लोवर वेरेंट है and T option इसका टॉप वेरेंट है और इसकी टॉप वेरेंट में आपको मैनुवल के साथ साथ E, M, T transmission का भी बिकल्प मिलता है दोस्तों चले दोस्तों बात करते है सबसे पहले इंजन की फेसलिफ्ट डेटसन डेडिको में अबलिबल कराएंगे है टू इंजन आप्शन नमबर वन BS6 compliant 0.8-liter 3-cylinder पैट्रो इंजन जो की 54-BHP की पावर 5,600 RPM पे and 72-NM का पीक टॉक जनेट करता है 4,250 RPM जहां तक transmission की बात करें तो इसमें आपको 5-speed manual transmission ही अबलिबल कराएंगे है दोस्तों इसमें मिलते हैं BS6 compliant 1-liter 3-cylinder पैट्रो इंजन पावर स्पेसिपिकेशन के अगर हम बात करें 67-BHP की पावर 5,600 RPM पे and 91-NM का पीक टॉक जनेट करता है 4,250 RPM जहां तक transmission की बात करें तो इसमें अबलिबल कराएंगे है 5-speed manual and AMT gearbox का option चले दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इसके design और dynamics ये तो शुरुआत करते हैं front profile से तो यहाँ पे आपको headlam unit पहले के मुकाबले में काफी sleek design दिया गया है chrome inserts में और उसके नीचे L-shaped body सांदर LED daytime running light दिया गया है जो कि पहले के मुकाबले में काफी बहतर design यहाँ पे देख लोगो और उसके जस्ट नीचे दिया गया है black color में skid plate जो कि इसके front profile को और भी announce कर देते हैं दोस्तों चले दोस्तों बात करते हैं इसके side profile की तो यहाँ पे बहुत ही सांदार 14 inch के wheel with penta blade wheel cover के सांथ यहाँ पे provide किया गया है और fender पे provide किया गया है turn indicator और turn indicator के ठीक ऊपर dadson की emblem और यहाँ पे orgium दिया गया है body colored और इसके सांथ ही बहुत ही सांदार intermittent wiper भी provide किया गया है और इसके सांथ ही provide किया गया है body color door handle और इसके b pillar पुरी तरह black out किया गया है चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके dimensions की तो length 3435 mm width 1574 mm height 1546 mm wheel base 2348 mm boot space 222 liter fuel tank दिया गया है 28 liters और जहां तक ground clearance की बात करें तो इस segment में सबसे ज़्यादा 187 mm का ground clearance provide किया गया है दोस्तों चलिए बात करते हैं rear profile की तो यहां पे बहुती सांदर re-design में दिया गया है LED tail lamp जो की काफी सांदर दिखने वाले है पहले के मुकाबले में और सबसे उपर integrated spoiler tailgate पे आपको मिलने वाले है deadson का logo और tailgate के left side दिया गया है engine option की wedging और right side ready go की wedging बहुती सांदर दिखने वाले हैं जहां तक इसके bumper की बात करें तो dual tone re-design में प्रोवाइड किया गया है जिसके दोनों और आपको reflectors दिये गया है और उस पे आपको reverse parking sensors भी प्रोवाइड किया गया है और tailgate के बीच ओबीच प्रोवाइड किया गया है reverse parking camera जहां तक interior की बात करें तो इसमें आपको बहुती सांदार swanky dual tune dashboard प्रोवाइड किया गया है जो की देखते ही बनता है दोस्तों और इसमें steering wheel आपको three spoke tilt table आपको steering wheel प्रोवाइड किया गया है center console में आपको दिया गया है बहुती सांदा इट इंच का touch screen infotainment system जो की support करने वाला है Android Auto, Apple car player, Bluetooth connectivity, navigation, radio FM, aux and USB को old variant में आपको कोई भी touch screen infotainment system available नहीं करा गया तो वहीं instrument cluster की बात करें तो इसमें भी आपको redesigned illuminated instrument cluster प्रोवाइड किया गया है जिसमें आपको MID भी दिया गया है दोस्तों center console में प्रोवाइड किया गया है दोस्तों smart utility spaces यहाँ पे mobile रखने की जगह cup holder की जगह और power window के control और silver inserts दिये गया है काफी premium रेने वाला है दोस्तों और अगर हम door panel की बात करें तो यहाँ पे भी आपको fabric inserts मिल जाते है इसके अलाबा glove box में अच्छी कासी जगह रहने वाली है दोस्तों और ORBM body color और internally adjustable ORBM आपको प्रोवाइड किया गया है जो कि एक plus point है काफी premium interior प्रोवाइड किया गया है यहाँ पे dual tone fabric repository प्रोवाइड किया गया है दोस्तों और doors पे आपको silver inserts देखने को मिलेगा front में power window and rear में manually adjustable window की control आपको provide होने वाला है दोस्तों और इसके fabric repository में आपको tri-aero shape design देखने को मिलता है दोस्तों और leg room head room की बात करें तो यहाँ पे कोई भी दिक्कत आपको नहीं होने वाला है दोस्तों और जहां तक इसके boot space की बात करें तो काफी अच्छी कासी यहाँ पे जगह रहने वाला है दोस्तों total 222 liter का boot space provide किया गया है और parcel tray भी आपको यहाँ पे provide किया गया है top in variant में और इसके अलावा lower variant में आप agent accessory के तौर पर parcel tray को install कर वा सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरह का look देने वाला है जहां तक safety features की बात करें तो facelift detection ready go में provide किया गया है dual airbag ABS with ABD reverse parking sensors reverse parking camera seat bed reminder driver side end go passenger side engine immobilizer front impact beam side impact beam anti-thep device जैसे premium safety features provide किये गया है यह थी दोस्तों complete information about facelifter Datsun ready go के बारे में आपको कैसे लेगी नीचे comment section में ज़रूब बताएगा दोस्तों और एक like तो बनता है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते एक नई वीडियो पे तब तक के लिए thank you दन्यवाद जैहे हैं झाल